तो यहाँ पर दोस्तों रूस और ukraine के युद्ध के लिए एक बहुत ही बड़ी खबर निकल कर आ रही है। Belarus में कीव क्रेमलिन वार्ता जल्द ही होगी। इसमें रूसी सेना का कहना है कि ukraine अपने नागरिकों को हथियार देकर मानव ढाल के रूप में इस्तेमाल कर रहा है। व्लादिमीर पुतिन का कहना है कि वे केवल सैन्य ठिकानों पर ही कार्रवाई कर रहे हैं। इसके अलावा ukraine रूसी आक्रमण के खिलाफ लड़ाई जारी रखे हुए है, क्योंकि राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन द्वारा घोषित सैन्य अभियान पांचवें दिन में प्रवेश कर गया है। ukraine ने सोमवार को दावा किया कि पिछले सप्ताह मास्को से हमले शुरू होने के बाद साढ़े तीन हजार रूसी सैनिक मारे गए हैं तथा दो सौ से अधिक सैनिकों को युद्ध में बंदी बना लिया गया है। भारतीय सरकार द्वारा ukraine में स्थित भारतीयों को पश्चिमी हिस्सों के ओर जाने के लिए कहा गया है, क्योंकि वहां से उन्हें लाना आसान हो जाएगा। Euorope और Canada ने अपने हवाई क्षेत्र को रूसी हवाई जहाज़ों के लिए बंद कर दिया है, क्योंकि यूरोप के ज़्यादातर देश nato के समर्थन में हैं। खबर यह भी निकल कर आ रही है कि ukraine में हमले में शामिल हो सकता है belarus. Australia ने भी रूस पर नए प्रतिबंध लगा दिए हैं, जिसमें उन्होंने यात्रा पर भी प्रतिबंध लगाया है। ukraine से लगभग तीन हजार छात्र वापस आ चुके हैं। ukraine से दो सौ उनचास भारतीयों को लेकर पांचवी ऑपरेशन गंगा फ्लाइट बुखारेस्ट से दिल्ली पहुंच गई है।